हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? और स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel Anoop Bhartiya classes पर। और बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं क्लास फिफ्थ के जो learningoutcomes है उनकी वीडियो, ठीक है। तो अभी तक आप जो है क्लास 1 2 3 4 के learningoutcomes देख चुके हैं और आज क्लास फिफ्थ के learningoutcomes आप सभी के लिए मैं लेकर आया हूं। होप कि आपने जो एक से क्लास 1 टू 4 तक के जो learningoutcomes हैं वो देखे होंगे, जो, जो भी पेरेंट्स हैं उन्होंने भी देखे होंगे, ठीक है। और आप लोगों को वीडियो अच्छी भी लगी होगी। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखी है तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, ठीक है। इसकी जो डिस्क्रिप्शन है वीडियो का उसमें भी मैंने उसका PLAYLIST का लिंक डाला हुआ है, आप वहाँ लिंक से सीधा PLAYLIST पर जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं CLASS5 के learningoutcomes। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको आगे और कौन-कौन सी वीडियोस इस तरह की चाहिए ताकि मैं उसको आप लोगों के लिए प्रोवाइड करवा सकूं। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं आप लोगों को आज दिखाता हूं क्लास फिफ्थ के learningoutcomes। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं क्लास फिफ्थ के मैथमेटिक्स के learningoutcomes आप सभी के सामने हैं। तो मैं आप लोगों को ये बताना शुरू करता हूं, देखिएगा आप लोग ध्यान से। The learner reads and writes numerals for a numbers greater than 1000. अब जो है देखिए, जो बच्चा पहले class4 तक 1000 तक के नंबर्स को रीड कर रहा था, राइट कर रहा था, अब वो 1000 से ऊपर तक के भी जो न्यूमरल्स हैं उनको लिख भी सकता है और पढ़ भी सकता है easily. Solve simple daily life problem situation based on 4 operations of numbers beyond a 1000 with the and without regrouping. अब बच्चा जो है वो 1000 से ऊपर की, ऊपर के जो, अ, नंबर्स हैं, ठीक है, उनके जो 4 ऑपरेशन बेस्ड जो उनकी, अ, डेली प्रॉब्लम्स हैं उनको वो आ-, इस-, आसानी से सॉल्व करेगा। Identifies and forms equivalent fractions of a given fractions and expresses a given fraction 1 upon 2, 1 upon 4, 1 upon 5 in decimal notation and vice versa. For example 0.5, point, uh, 0.25 and 0.2. ठीक है, तो बच्चा जो है अब फ्रैक्शंस को भी आसानी से अब समझेगा, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन को समझेगा, ठीक है, उसके जो फ्रैक्शंस और भी जो होते हैं उनको भी सीखेगा, उनको डेसिमल नोटेशन में भी और वाइस वर्सा में भी उसको आराम से वो लिख सकता है। जैसे कि वो डेसिमल पॉइंट्स जो हैं उसमें भी उनको वो इजीली, अ, लिख सकता है, ठीक है। Classifies angles into right angle, acute angle and ob-, obtuse angle and represents the same by drawing and tracing. ठीक है, अब बच्चा जो है वो एंगल्स बनाना भी यहाँ पर सीखता है और उसके अंदर में वो राइट एंगल की, अक्यूट एंगल, ऑब्ट्यूज एंगल, इनकी पहचान करना भी अब बच्चा सीख जाता है और उनको ड्रॉ करना भी सीखता है। Relates commonly used larger and smaller units of length, weight and volume and converts larger units to smaller units and vice versa. अब जो बच्चा है वो लार्जर और स्मॉलर जो यूनिट्स हैं, चाहे वो लेंथ की हो, वेट की हो, वॉल्यूम की है, उनको वो यूज करता है, ठीक है, और उनको लार्जर यूनिट को स्मॉलर यूनिट में और स्मॉलर यूनिट को लार्जर यूनिट में कन्वर्ट करना भी बच्चा अब सीखता है।
Estimates the capacity of a container in known units like that of a bucket is about 20 times that of a mug. अब क्या है बच्चा उसको एस्टिमेट भी करता है, जो कैपेसिटी है कि एक बड़ा मान लीजिए कोई ट्रक है, वो है टैंकर है, उससे हम कितनी बकेट जो वाटर है, पानी जो है वो भर सकते हैं, या कितने वाटर टैंक जो छोटे वाले हैं वो हम उससे भर सकते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि एक बकेट पानी से वो एक बकेट में एक मग का ट्वेंटी टाइम्स ज़्यादा जो है पानी आ सकता है, ठीक है। तो इस तरह की चीजें भी बच्चा अब वो एस्टिमेट करता है और सीखता है। Applies the four operation in solving problems involving money, length, mass, capacity and time intervals. अब जो फोर ऑपरेशंस हैं, ठीक है, डीमास जिसे हम बोलते हैं, वो उनका उपयोग जो है, उनका प्रयोग जो है वो किसमें करेगा, अपनी जो प्रॉब्लम सॉल्व करने में, चाहे वो मनी से जुड़ी हो, लेंथ से जुड़ी हो, मास कैपेसिटी से जुड़ी हो या टाइम इंटरवल से जुड़ी हुई हो। Identifies the patterns in triangular number and square number. अब बच्चा जो है पैटर्न को ट्रायंगुलर नंबर और स्क्वायर नंबर के उसमें भी पहचान करना शुरू करता है। Collects data related to various daily life situations, represents it in tabular form and as bar graph and interprets. अब जो बच्चा है वो डाटा कलेक्ट करके जो उसकी डेली लाइफ सिचुएशंस का डाटा है उसको टेबुलर फॉर्म में और बार ग्राफ में उसको शो करना भी शुरू करता है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर देख रहे हैं कि मैथ्स के जो भी learningoutcomes है class 5 के, ये मैंने आपको दिखाए हैं। और जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ कि जितने भी learningoutcomes हैं ये ncert की ऑफिशियल वेबसाइट से लिए गए हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल ऑथेंटिक सारी चीजें मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम इसके। तो अब यहाँ पर हम देखेंगे क्लास फिफ्थ के इंग्लिश के जो learningoutcomes हैं उनके बारे में हम जानते हैं, ठीक है। The learner shares small English songs, poems, games, riddles, stories, tongue twisters, ठीक है। तो बच्चा जो है अब इंग्लिश के जो सॉन्ग्स हैं उनको शेयर करता है, उनको सीखता है, पोएम्स हैं उनको पढ़ता है, ठीक है, उनको भी शेयर करता है, गेम्स वो तरह तरह के उससे रिलेटेड खेलता है, ठीक है, स्टोरीज है, रिडल्स हैं, टंग ट्विस्टर्स हैं, वो उन सब चीज़ों के बारे में जानकारियाँ इकट्ठी करता है और शेयर भी करता है, ठीक है। Response to instructions in English on games, sports. अब जो इंग्लिश के अंदर में इंस्ट्रक्शंस उसको मिल रही हैं, चाहे वो गेम्स खेलते टाइम पर हो, चाहे वो पढ़ते टाइम पर हो, चाहे वो आउटसाइड द क्लास हो, वो उन सभी को रिस्पॉन्ड भी करता है। Replies orally in writing to questions based on text, read unseen passage, ठीक है। अब जो बच्चा है वो जो क्वेश्चन, क्वेश्चंस हैं, चाहे वो टेक्स्ट के हों, चाहे अनसीन पैसेजेस के हों, चाहे वो नॉर्मल डेली लाइफ के भी हों, वो उनको रिस्पॉन्ड करता है, ठीक है, चाहे वो ओरली करे चाहे वो राइटिंग में करे, ठीक है। Reads independently in English story books, news items, headlines, advertisements, etc. अब बच्चा जो है वो इंग्लिश को पढ़ता भी है और समझता भी है, ठीक है, तो वो पढ़कर उन चीजों का जवाब भी देता है, ठीक है।
Interviews people around that is examples के लिए grand parents, teacher, librarian, gardener ETC. अब बच्चा जो है उसके सराउंडिंग्स में जो लोग हैं, चाहे वो उसके दादा दादी हों, मम्मी पापा हों, टीचर हो, लाइब्रेरियन हो, गार्डनर हो, uh, चाहे और भी जो लोग हैं उनका हो, वो उनका इंटरव्यूज भी करता है। इंटरव्यूज करने का सेंस ये नहीं है कि हाँ वो उनको पकड़ के जैसे कि ये इंटरव्यू देना पर्टिकुलर, मतलब उनसे क्वेश्चंस पूछना और उनके जो सवाल जवाब है उनको इकट्ठा करना। Uses meaningful sentences to describe, narrate and for framing questions. अब बच्चा जो है वो मीनिंगफुल सेंटेंसेस यूज करता है, ठीक है, किसी चीज को डिस्क्राइब करना हो या नरेट करना हो या फिर क्वेश्चंस फ्रेम करने हो तो उनके लिए वो मीनिंगफुल सेंटेंसेस का यूज करता है। Reads text with comprehension, locates details and sequence of events, connects ideas with his her personal experiences. अब जो बच्चा है वो कॉम्प्रिहेंशन का जो टेक्स्ट है उसको भी रीड करेगा, locates detail and sequence of events. अगर हम बच्चे को डिटेल्स को जंबल करके भी दे देंगे तो वो उसको क्या करेगा, उसको लोकेट करेगा और सही तरीके से उसको लगाने की कोशिश भी करेगा, ठीक है। Writes list paragraphs ETC as dictated by teacher. अब जो बच्चा है वो टीचर के डिक्टेट करने पर जो पैराग्राफ्स है या वर्ड्स हैं, लिस्ट बनवा रहे टीचर, तो वो उसको लिखेगा। Writes short paragraphs in English from verbal, visual clues with appropriate punctuation marks and linkers. अब जो बच्चा है वो इंग्लिश के शॉर्ट पैराग्राफ्स भी, चाहे वो उसको वर्बल सुनने को मिल रहे हैं, ठीक है, विजुअल क्लूज के माध्यम से देख करके वो लिख रहा है, चाहे वो आ, वो किसी और चीज के माध्यम से लिख रहा है, तो वो उन चीजों को देखकर अप्रोप्रिएट पंक्चुएशन मार्क्स लगाकर उसको लिंक करता है और लिखता है। Writes informal letters, messages ETC. अब बच्चा जो है वो इनफॉर्मल लेटर्स और मैसेजेस भी लिखता है। Writes stories, poems, notices and captions for posters ETC. अब बच्चा जो है वो क्या करता है, स्टोरीज भी लिख रहा है, पोम्स भी लिख रहा है, नोटिसेज और कैप्शंस जो पोस्टर्स के लिए वो भी उनको लिखता है, ठीक है। Reads English in the surroundings, advertisements, directions, names of places, etc. and answers queries related to them. अब जो बच्चा है उसके सराउंडिंग्स में जो इंग्लिश में लिखी हुई चीजें उसको दिखाई दे रही हैं उनको वो पढ़ता है और उनकी क्वेरीज, उसमें अगर कुछ क्वेरीज भी होती है तो उनको सॉल्व करने की, उनके आंसर्स करने की भी कोशिश वो बच्चा करता है, ठीक है। Writes and speaks on peace, equality, etc. Suggest, suggesting personal views. ठीक है, तो जो पर्सनल व्यूज होंगे, चाहे वो पीस पर हो, इक्वालिटी पर हो, जो उसके पर्सनल व्यूज रहेंगे वो उनको बारे में लिखता भी है और बोलता भी है। Expresses orally in writing about variety in foods, food, dress, customs and festivals as read in story books, heard in narratives, seen in videos, films etc. अब बच्चा जो है अपने व्यूज जो हैं, ठीक है, चाहे वो ओरली हो चाहे वो राइटिंग में हो, वो चाहे उसके जो खाने की जो वैरायटीज़ हैं, फूड वैरायटीज़ हैं, उनके बारे में बात करेगा, ड्रेसेस के बारे में, कस्टम्स के बारे में, बच्चा जो देख रहा है चीज़ों को उनके बारे में बच्चा वो बात करेगा, ठीक है। तो ये आपने अभी देखे इंग्लिश के learningoutcomes, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे जो एनवायरमेंटल स्टडीज यानी कि ईवीएस के जो learningoutcomes हैं उनके बारे में, ठीक है। The learner explains the super senses and unusual features of animals and their responses to light, sound, food, etc. Okay, तो बच्चा जो है सुपर सेंसेस और अनयूजुअल फीचर्स जो है एनिमल्स के उनके बारे में भी बच्चा बताता है, ठीक है। और लाइट, साउंड, फूड, ईटीसी इनके बारे में भी कोई क्वेश्चंस होते हैं तो उनके बारे में भी वो बच्चा रिस्पॉन्ड करता है। Explains the use of technology and the process of accessing basic needs in our daily life, ठीक है। अब बच्चा जो है वो क्या करेगा, टेक्नोलॉजी का जो यूज है उसको एक्सप्लेन करेगा और जो बेसिक नीड्स का हमारा एक्सेस है उसका जो प्रोसेस होता है उसके बारे में भी बच्चा बात करेगा। Explains the role and functions of different institutions in daily life, ठीक है। जैसे हमारी बैंक है, पंचायत है, कोऑपरेटिव्स हैं, पुलिस स्टेशंस हैं, ठीक है, उनके रोल क्या है, उनके फंक्शंस क्या हैं, वो उनके बारे में भी बच्चा बात करता है, ठीक है। Describes the interdependence among animals, plants and humans, uh, that is uh, communities earning livelihood from animals, dispersals of seeds, etc. ठीक है। तो बच्चा जो है अब इन सब चीजों के बारे में भी कि कम्युनिटी के अंदर में जो अर्निंग लाइवलीहुड है वो किस तरह से काम करती है, चाहे वो एनिमल्स से, चाहे वो डिस्पर्सल्स ऑफ सीड्स से, वो किस तरीके से काम करती है, इन सब चीजों के बारे में भी वो बच्चा इंडिपेंडेंटली बात करता है। Establish linkages with among terrain, climate, resources and cultural life, ठीक है। अब बच्चा जो है वो फूड, वाटर, शेल्टर, लाइवलीहुड, ठीक है, और life in distant difficult areas like hot cold deserts, इनके बारे में भी बच्चा बात करता है और लिंकेज क्या है इनका आपस में उसको भी वो बच्चा समझता है, ठीक है। Traces and changes in practices, customs, techniques of past and present through coins, paintings, monuments, museums, etc and interacting with elders. अब बच्चा जो है जो चेंजेस आए हमारे प्रैक्टिसेस में, चाहे वो हमारे कस्टम्स में हो, चाहे हमारे पास्ट और प्रेजेंट के आज में आ, अंदर में जो कॉइन्स का जो यूज रहा है उसके बारे में बात हो, पेंटिंग्स के बारे में बात हो, मॉन्यूमेंट्स, म्यूजियम, इन सब के बारे में भी जब बच्चा देखता है तो अपने बड़ों से इंटरेक्ट करता है और उनके बारे में और भी जानकारियां वो कलेक्ट करता है।
Groups objects material for features such as shape, taste, colour, texture, sound, traits, etc. ठीक है, अब बच्चा जो है वो क्या करता है, ग्रुप्स ऑब्जेक्ट्स, यानी कि जो भी उसको ऑब्जेक्ट्स दिखाई दे रहे हैं अपने आसपास में, ठीक है, तो उनकी शेप के अकॉर्डिंग, टेस्ट के according, colour, texture, sound, traits के अकॉर्डिंग उनका क्या करता है, वो ग्रुप्स करता है, ठीक है, ग्रुप्स ऑब्जेक्ट्स करता है पूरा। Guesses, estimates spatial quantities in simple standard units and verifies using simple tools. अब बच्चा जो है, जो उसकी स्पेटियल क्वांटिटीज हैं, ठीक है, जो उसके गैसेज हैं, उनको क्या करेगा, सिंपल स्टैंडर्ड यूनिट्स में उनको आ, उनका गेस करेगा और उसको क्या करेगा वो फिर वेरीफाई भी करेगा। Records observations, experiences, informations in an uh, information in an organized manner and predicts pattern to establish relation between cause and effect for different activities, phenomena. ठीक है, अब बच्चा क्या है, जो ऑब्जर्वेशंस है उनकी, चाहे वो एक्सपीरियंसेस है, कहीं से कोई इंफॉर्मेशन उसको मिल रही है तो उसको रिकॉर्ड करता है। अब रिकॉर्ड कैसे करेगा, यहाँ पर मैथमेटिक्स से इसका क्या है, कनेक्शन है, तो वो चाहे उसको टेबल में करेगा, ठीक है, चाहे उसका बार ग्राफ बनाएगा, पाई चार्ट बनाएगा, तो उस तरह से वो अपने जो रिकॉर्ड्स हैं उनको वो बनाएगा, ऑब्जर्वेशंस का, एक्सपीरियंसेस का, ठीक है। Now identify signs, directions, location of different objects, landmarks of a locality, place visited in maps and predicts directions, positions at different places for a location. अब बच्चा जो है वो साइंस को, ठीक है, जितने भी चिन्ह हैं उनको पहचानने की कोशिश करता है, पहचानता है उन्हें, चाहे वो हमारी जो डायरेक्शंस है उनको पहचानता है, डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स की जो लोकेशन है, लैंडमार्क्स हैं लोकेलिटी के, उनको भी वो बच्चा पहचान करता है, ठीक है। और जो मैप्स वो बच्चा देखता है उनको विजिट भी बच्चा करने करता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Creates posters, designs, model setups, local dishes, sketches, maps using variety of local waste materials and writes poems, slogans, travel log etc. अब बच्चा जो है जितनी भी चीजें वो घूम रहा है, ठीक है, चाहे वो उसके आसपास में घूम रहा है, वो चाहे वो अलग-अलग जगह पर घूम करके आ रहा है, तो उससे रिलेटेड जो भी उसको वहां पर इंफॉर्मेशन मिलती है उनको वो क्या करता है, रिकॉर्ड करता है, उसके बारे में उनके पोस्टर्स बनाता है, डिजाइन्स बनाता है, मॉडल सेटअप करता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें भी बच्चा भी यहाँ पर सीखने की कोशिश करता है। Voices opinion on observed, experienced and relates practices happening to larger issues of society. ठीक है, अब बच्चा अगर जो सोसाइटी के अंदर में डिस्क्रिमिनेशन देख रहा है या ऑनरशिप ऑफ रिसोर्सेज देख रहा है, माइग्रेशन देख रहा है, डिस्प्लेसमेंट देख रहा है, एक्सक्लूजन देख रहा है, चाइल्ड राइट्स देख रहा है, तो उनके बारे में भी अपनी जो ओपिनियन है उसका उनको वो रखता है, ठीक है।
Suggests ways for hygiene, health, managing waste, emergency situations and protecting saving resources, ठीक है। अब बच्चा जो है वो क्या करेगा, हाइजीन के लिए जो उसके वेज हैं, ठीक है, हेल्थ इश्यूज हैं, मैनेजिंग वेस्ट है, इमरजेंसी सिचुएशंस है, प्रोटेक्टिंग है, सेविंग रिसोर्सेज है, उनके बारे में भी जो अपने व्यूज हैं उसके बच्चे के, वो भी उनको रखता है सबके सामने, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमने देखे किसके, ईवीएस के जो हमारे learningoutcomes हैं उनके बारे में हमने जानकारी प्राप्त करी। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। अब यहाँ पर हम देखेंगे हिंदी के सीखने के प्रतिफल जो है, learningoutcomes, ठीक है। अब कक्षा पाँच में बच्चा क्या करेगा, देखी सुनी पढ़ी रचनाओं घटनाओं, ठीक है, की विषय वस्तु, घटनाओं, शीर्षक आदि के बारे में बातचीत करते हैं और अपनी स्वतंत्र टिप्पणी देते हैं, अपनी बात के लिए तर्क देते हैं और निष्कर्ष निकालते हैं। अब बच्चा जो है वो यहाँ पर इस एज में आने के बाद में ना, इस क्लास में आने के बाद में क्या होगा कि जो बच्चा बात बोल रहा है उस पर अपना तर्क भी देना शुरू करेगा कि अगर वो बात कह रहा है तो वो क्यों कह रहा है, उसके पीछे का कारण क्या है, ठीक है। भाषा की बारीकियों पर ध्यान देते हुए अपनी भाषा गढ़ते हैं और उसका प्रयोग मौखिक लिखित रूप में वो करते हैं, ठीक है। इस चीज का भी हम ध्यान देते हैं। आगे हम बढ़ते हैं, आगे देखते हैं विविध प्रकार की सामग्री जैसे कि अखबार हो गया, बाल साहित्य हो गया, पोस्टर में आए संवेदनशील बिंदुओं पर अपनी अभिव्यक्ति को प्रस्तुत करते हैं, ठीक है। चाहे वो मौखिक रूप में हो चाहे वो लिखित रूप में हो, बच्चा अपनी अभिव्यक्ति उसमें दर्शाता है। अपरिचित शब्दों के अर्थ शब्द को शब्दकोश से खोजते हैं। जो शब्द उसको नहीं पता, जिन शब्दों का अर्थ नहीं पता, उनका वो क्या करेंगे, वो शब्दकोश से उनका अर्थ खोजेंगे। स्वेच्छा से या शिक्षक द्वारा तय गतिविधि के अंतर्गत लेखन की प्रक्रिया की बेहतर समझ के साथ अपने लेखन को जांचते हैं, उसमें बदलाव करते हैं, जैसे किसी घटना की जानकारी देते हुए लिखना, स्कूल की भित्ति पत्रिका के लिए लिखना आदि, ठीक है। अब बच्चा जो है वो या तो अपने मन से भी करेगा वो यहाँ पर, और आगे अगर उसके जो शिक्षक हैं वो कोई गतिविधि तय करते हैं तो वो अपनी जो लेखन की प्रक्रिया उसको अब बेहतर समझ के साथ में वो उसमें बदलाव भी करेगा, उसको जांचेगा भी और उसके बारे में वो लिखेगा भी। भाषा की व्याकरणिक इकाइयों जैसे कारक, चिन्ह, क्रिया, काल, विलोम आदि की पहचान करते हैं और उसके प्रति सचेत रहते हुए लिखते हैं, ठीक है। लिखते हुए अपने लेखन में विराम चिन्हों जैसे पूर्ण विराम, अल्प विराम, प्रश्नवाचक चिन्ह, उद्धरण चिन्ह का सचेत इस्तेमाल भी करते हैं। इस तरह अनुसार अन्य विषयों जैसे व्यवसायों, कलाओं आदि में प्रयुक्त होने वाली शब्दावली को समझते हैं और संदर्भ एवं स्थिति के अनुसार उसका लेखन में इस्तेमाल भी करते हैं। अपनी कल्पना से कहानी, कविता, पत्र आदि भी अब बच्चा लिखता है, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपने देखे ये हिंदी के जो हमारे learningoutcomes थे, ठीक है। और ये सारे के सारे जो learningoutcomes है वो कहाँ से लिए गए हैं, एनसीईआरटी से, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना है आपने।
और अगर आपको अब ये वीडियो जो है अच्छी लगी हो तो आपको क्या करना है, आप बताइएगा कमेंट करके कि वीडियो आपको कैसी लगी, और साथ ही साथ अपना एक अमूल्य लाइक जो है आप इस वीडियो को देना और साथ ही साथ इसको शेयर करना। और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही जानकारी भरी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो इसमें बेल आइकन दिख रहा है उसको भी दबा लें ताकि आपके पास में सभी नोटिफिकेशंस जो हैं वीडियो की वो आप तक पहुंचते रहें। चलिए फिर मिलेंगे आपसे जल्दी ही अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए tata bye bye, see you, जय हिंद, जय भारत।